नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyWithAMC channel पे। वीडियो को आप लोग आखिर तक जरूर देखें। वीडियो के अंत में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसके आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में करने हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं इस प्रैक्टिस सेट को। तो क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है कि निम्नलिखित में से कौन से देश में मेसेटा पठार स्थित है। मेसेटा पठार देखते हैं यहाँ पे हाईलाइट किए हुए हैं, जितने भी हाईलाइटेड पार्ट आपको दिखे उसे आप लोग ध्यान में जरूर रखें। तो मेसेटा पठार स्थित है कहाँ पे? स्पेन में। स्पेन ऑप्शन किस में है? ऑप्शन सी में। सही आंसर क्या है हम लोगों का? Option C Spain. Meseta पठार कहाँ पे है? स्पेन में। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुगंधित हाइड्रोकार्बन नहीं है? इसमें सुगंधित हाइड्रोकार्बन नहीं है, यहाँ पूछा गया क्या नहीं है, तो इसमें नहीं है क्या? इथेन। इथेन सुगंधित हाइड्रोकार्बन नहीं है, जबकि बाकी ये तीनों सुगंधित हाइड्रोकार्बन है। अगला फिर क्वेश्चन है, गोदान नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो गोदान नामक पुस्तक के लेखक कौन है? गोदान। ये क्वेश्चन बहुत बार बिहार पुलिस के एग्जाम में पूछे गए हैं। तो इसके आंसर जानते हैं हम लोग क्या है। तो इसका आंसर क्या है? Munshi Premchand. Option A Munshi Premchand Godan नामक पुस्तक के लेखक हैं। आप लोग वीडियो को लाइक जरूर करें और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर किया करें। अगला क्वेश्चन फिर है, निम्नलिखित में से एस्टोनिया की राजधानी कौन है? तो एस्टोनिया की राजधानी क्या है? एस्टोनिया की राजधानी है टल्लिन। ठीक है, टल्लिन, ऑप्शन डी। ये राजधानी कहाँ की है? एस्टोनिया की। और यहाँ की मुद्रा पूछ ले जाए तो यहाँ की मुद्रा है यूरो। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखते हैं फिर। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली मेगा विज्ञान प्रदर्शनी विज्ञान समागम कहाँ पर आयोजित की गई थी? क्वेश्चन क्या है? हाईलाइटेड पार्ट, मेगा विज्ञान प्रदर्शनी, मेगा विज्ञान प्रदर्शनी तो यह हुई थी कहाँ पे? मुंबई में आयोजित हुई थी, मुंबई में, ऑप्शन बी। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस अनुच्छेद को भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा बताया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप लोग जानते भी होंगे कि ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। तो भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा किस अनुच्छेद को बताया गया है? तो इसमें सही आंसर क्या है? अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद बत्तीस यानी कि ऑप्शन डी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन क्या है फिर सातवां नंबर, मई दो हज़ार उन्नीस में मैड्रिड ओपन का खिताब किसने जीता? क्या है question? Madrid Open, highlighted part क्या है यहाँ पे? मैड्रिड ओपन का खिताब किसने जीता है? तो मैड्रिड ओपन का खिताब जीता है नोवाक जोकोविच ने, नोवाक जोकोविच, ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन क्या है, कोलेस्ट्रॉल किससे संबंधित है?
कोलेस्ट्रॉल किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है वसा से, वसा से संबंधित है कोलेस्ट्रॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आपके स्क्रीन पे है। चलिए माउस अटक रहे हैं, कोई बात नहीं, इसे ठीक कर लेते हैं। क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? बर्फ पानी में तैरती है क्योंकि इसका घनत्व होता है। तो बर्फ पानी में इसलिए तैरती है क्योंकि इसका घनत्व क्या होता है? पानी से कम, पानी से कम इसका घनत्व है, तभी तो ये पानी के ऊपर तैरता है। और ये क्वेश्चन इससे और भी पूछे जाते हैं कि एक गिलास में बर्फ तैर रहे हैं, पानी से गिलास में भरा हुआ है, इसमें पूरा पानी भरा हुआ है और बर्फ ऊपर तैर रही है। यदि बर्फ पिघल जाए तो ये पानी है, इस पर क्या प्रभाव पड़ेंगे, क्या इसमें कोई परिवर्तन होंगे? तो जी नहीं, ये आप परिवर्तित रहते हैं, इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं देखने को मिलेंगे बर्फ पिघलने के बाद भी। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसलिए मैंने आपको बता दिया। अगला फिर क्वेश्चन है, रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किस शासक से संबंधित थे? तुलसीदास किस शासक से संबंधित थे? यहाँ पे दो क्वेश्चन बन गए। एक तो पहला क्वेश्चन यदि एग्जाम में पूछे जाए कि रामचरितमानस के लेखक कौन है, तो रामचरितमानस के लेखक कौन है? तुलसीदास। अब दूसरा क्वेश्चन इसमें ये है कि तुलसीदास किस शासक से संबंधित थे? तो तुलसीदास अकबर से संबंधित थे। किससे संबंधित थे? अकबर से। Option A Akbar. Ibrahim Lodi का मकबरा किन शहरों में से स्थित है? यानी कि क्वेश्चन क्या है, इब्राहिम लोदी का मकबरा, तो इब्राहिम लोदी का मकबरा इनमें से किस शहर में स्थित है? यह स्थित है पानीपत में। ऑप्शन बी पानीपत। अगले क्वेश्चन को देखते हैं फिर, क्षारीय धातुओं को आधुनिक आवर्त सारणी में किस समूह में रखा गया है? तो ये रखा गया किस समूह में? पहले समूह में। पहले समूह ऑप्शन सी, ऑप्शन सी पहले समूह में क्षारीय धातुओं को आधुनिक आवर्त सारणी में रखा गया है। मार्च 2019 में साफ महिला चैंपियनशिप किस देश ने जीती? किस देश ने जीती है महिला चैंपियनशिप? तो ये जीती है भारत ने, ऑप्शन डी भारत। अगला क्वेश्चन फिर देखते हैं क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है, इनमें से किस राज्य में लेप्चा जनजाति पाई जा सकती है? लेप्चा जनजाति, लेप्चा जनजाति पाई जा सकती है कहाँ पे? सिक्किम में। सिक्किम कौन से ऑप्शन में है? तो ऑप्शन बी सिक्किम। जरूरी नहीं कि यहाँ पे ऑप्शन बी में है तो क्वेश्चन एग्जाम में भी बी में ही होंगे, बाकी आप लोग कुछ समझदार हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी हवा से नहीं फैलती? यानी कि इन ऑप्शन में से ऐसी कौन सी बीमारी दी हुई है जो कि हवा के माध्यम से नहीं फैलती है? तो इसमें बीमारी है वो हैजा, ठीक है, हैजा, ऑप्शन ए हैजा, ये हवा से फैलने वाली बीमारी नहीं है।
आगे फिर क्वेश्चन है, खर्ची पूजा एक प्रसिद्ध हिंदू त्यौहार है जो भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस में मनाया जाता है? तो खर्ची पूजा यहाँ पे हाईलाइटेड किए हुए हैं। खर्ची पूजा संबंधित है कहाँ से? खर्ची पूजा संबंधित है त्रिपुरा से। Option C Tripura, option C Tripura. अगला फिर क्वेश्चन है, लॉर्ड मैकाले आमतौर पर भारत में क्या लाने से संबंधित है? लॉर्ड मैकाले आमतौर पर भारत में क्या लाने से संबंधित है? तो इन्होंने भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत की थी। ऑप्शन सी अंग्रेजी शिक्षा। डोलोमाइट निम्नलिखित में से किस धातु का अयस्क है? डोलोमाइट निम्नलिखित में से किस धातु का अयस्क है? तो ये अयस्क है किस धातु का? मैग्नीशियम का, मैग्नीशियम ऑप्शन बी। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्या है क्वेश्चन? नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो इसमें कौन सा है भाई मेरे? अमरकंटक, अमरकंटक ऑप्शन ए। जितने भी लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प थॉमस अल्वा एडिसन का आविष्कार नहीं है? क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प थॉमस अल्वा एडिसन का आविष्कार नहीं, यानी कि जो ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं इन ऑप्शन में से ऐसे कौन से ऑप्शन दिए हुए हैं जिनका आविष्कारक थॉमस अल्वा एडिसन नहीं है? तो इसमें वातानुकूलित प्रणाली के आविष्कारक थॉमस अल्वा एडिसन नहीं है। बाकी तीनों जो ऊपर देख रहे हैं option, option A B C, ये तीनों का आविष्कारक थॉमस अल्वा एडिसन है। आगे फिर क्वेश्चन है, पीर पंजाल रेलवे सुरंग कहाँ पर स्थित है? क्या है क्वेश्चन? पीर पंजाल रेलवे सुरंग कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है जम्मू और कश्मीर में। जम्मू और कश्मीर किस ऑप्शन में है? Option A, option A Jammu और कश्मीर। बॉब हॉक का निधन हो गया, वह कहाँ के प्रधानमंत्री थे? बॉब हॉक हाईलाइटेड किए हुए, इसे सिर्फ ध्यान रखें, बॉब हॉक। तो बॉब हॉक का निधन हो गया है, ये तो क्लियर है। और ये कहाँ के प्रधानमंत्री थे आपको ये बताना है। तो ये प्रधानमंत्री थे ऑस्ट्रेलिया के, ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्या है क्वेश्चन? लखनऊ शहर किस नदी के किनारे स्थित है? किस नदी के किनारे लखनऊ शहर स्थित है? तो सभी को मालूम है कि लखनऊ शहर जो है यह गोमती नदी के किनारे स्थित है, ऑप्शन बी गोमती।
निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? उत्तर प्रदेश में कौन सा हड़प्पा स्थल स्थित है? तो इसमें कौन सा है? आलमगीरपुर में। आलमगीरपुर, ऑप्शन ए आलमगीरपुर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं फिर क्या है। क्वेश्चन है, भारत में किस से सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्र के जनक के रूप में जाना जाता है? क्या है क्वेश्चन? भारत में किसे सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्र के जनक के रूप में जाना जाता है? तो किसे जाना जाता है? लॉर्ड मिंटो को। लॉर्ड मिंटो, देख आपने देखा होगा ये क्वेश्चन जो पहले सेट थे उसमें भी ये क्वेश्चन आपको देखने को मिले थे और सेम वही क्वेश्चन दूसरे सेट में भी मिल रहे हैं आपको। तो इसी तरह जब आप सेट प्रैक्टिस करते हैं तो यदि आप एक सेट को अच्छे से तैयार करके बना लेते हैं, अगले सेट में फिर आपके नंबर धीरे धीरे बढ़ने स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि सभी सेट में आपको एक समान देखने को मिल जाते हैं और आप उनके बिल्कुल सही सही आंसर कर पाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन फिर देखते हैं क्या है। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में से कौन सा द्विपत्री बीज का उदाहरण है? द्विपत्री बीज यानी कि एक में ही दो बीज, एक बीज में दो बीज, तो इसमें कौन से हो सकते हैं? तो इसमें चावल तो एक सिंपल सीधे से होते हैं, गेहूं एक सीधा एक ही में होता है, अलग नहीं होता वो अलग अलग, मक्का भी एक ही। बच जाते हैं क्या? दाल। दाल को यदि दो भागों में बांटे तो विभाजित हो जाते हैं। ठीक है, तो हम लोग का सही आंसर क्या है इसमें? दाल। ओके, अगले क्वेश्चन को देखते हैं फिर। अगला क्वेश्चन है, डफला जनजाति कहाँ पाई जाती है? डफला जनजाति, यहाँ पे बात है जनजाति की, तो डफला जनजाति जनजाति जो है यह पाई जाती है अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश। अगला फिर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? तो दरबारी कवि था कौन? हरिसेन। हरिसेन, ऑप्शन बी हरिसेन। याद आप लोग जरूर रखें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं फिर, किस सुल्तान ने अपनी राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद में स्थानांतरित कर दिया था? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं एग्जाम में, बिहार पुलिस एग्जाम हो या फिर कोई अन्य एग्जाम हो, सभी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं और इसमें सभी को मालूम है कि सही आंसर क्या है, Mohammad Tughlaq. Mohammad Tughlaq, option B. Okay, अगले क्वेश्चन को देखते हैं फिर। अगला क्वेश्चन क्या है, दुलहस्ती बांध इनमें से किस नदी पर स्थित है? दुलहस्ती बांध, दुलहस्ती बांध स्थित है कहाँ पे? तो ये स्थित है चिनाब नदी पे, चिनाब नदी, ऑप्शन ए। ओके, अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
समलैंगिक विवाह को वैध बनाने वाला एशिया का पहला देश कौन सा है? एशिया का पहला देश, तो एशिया का पहला देश है ताइवान, ऑप्शन ए ताइवान। ठीक है, ताइवान, इसकी राजधानी क्या है? ताइपे। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। पुस्तक माई कंट्री माई लाइफ, सिर्फ जो हाईलाइटेड पार्ट है इसे आप लोग देखें। माई कंट्री माई लाइफ यह किसके द्वारा पुस्तक लिखी गई है? जो पुस्तक है यह लिखी गई है किसके द्वारा? तो ये लिखी गई है एल के आडवाणी के द्वारा, Lal Krishna Advani, L K Advani, option C, option C. अगले क्वेश्चन को फिर से देखते हैं क्या है। निम्नलिखित में से किसे पीटा जा सकता है और पतली सीट में परिवर्तित किया जा सकता है? तो किसे किया जा सकता है इस तरह से? या किया जा सकता है इनमें से जिंक को, ऑप्शन ए जिंक। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन आपको पहले से दिख रहे हैं हल्के हल्के, इसे अच्छे से देखते हैं हम लोग क्या है क्वेश्चन। वस्तु पर सतह के लंबवत लगने वाले बल को क्या कहा जाता है? तो इस बल को कहा जाता है क्या? Thrust. Thrust, option A thrust. इस बल को क्या कहते हैं? थ्रस्ट। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित रोगों में से किसे रोकने के लिए रोटा वायरस टीका दी जाती है? ऑप्शन यहाँ पे आपके स्क्रीन पे बाकी दिए हुए हैं। क्वेश्चन क्या है एक बार फिर से पढ़ते हैं। निम्नलिखित रोगों में से किसे रोकने के लिए रोटा वायरस टीका दी जाती है? रोटा वायरस जो हाईलाइटेड पार्ट है इसे हम लोग देखते हैं। रोटा वायरस टीका, रोटा वायरस टीका दी जाती है किसके लिए? अतिसार के लिए। तो अतिसार इसमें कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन डी, अतिसार, ऑप्शन डी। ओके, अगला क्वेश्चन फिर आपके स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से किसे 2019 में नया केंद्रीय गृह सचिव नियुक्त किया गया था? केंद्रीय गृह सचिव, तो केंद्रीय गृह सचिव किसे नियुक्त किया गया है? अजय कुमार को, Ajay Kumar Bhalla, option A, option A Ajay Kumar Bhalla. चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगस्त 2019 में पश्चिमी आंचलिक परिषद की 24वीं बैठक कहाँ आयोजित की गई थी? पश्चिमी आंचलिक परिषद की 24वीं बैठक आयोजित की गई थी कहाँ पे? यह आयोजित की गई थी गोवा में, गोवा, ऑप्शन बी गोवा। अगला फिर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अमेजन ने दुनिया में सबसे बड़ी परिसर कहाँ खोला है? अमेजन ने दुनिया में सबसे बड़ी परिसर कहाँ खोला है? तो ये परिसर खोला है कहाँ पे? हैदराबाद में, हैदराबाद, ऑप्शन सी। अगले क्वेश्चन को देखते हैं फिर, अगस्त 2019 में यूएई के सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार ऑर्डर ऑफ जायद से किसे सम्मानित किया गया है?
किसे सम्मानित किया गया है? ठीक है, यहाँ पे किसे गया है यहाँ पे हो जाएगा। चलिए, किसे किया गया सम्मानित? तो ये सम्मानित किया गया है श्री नरेंद्र मोदी को, जो कि भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं। और आपका आज का क्वेश्चन ये है कि भारत के गृह मंत्री वर्तमान में कौन है? भारत के वर्तमान में अभी गृह मंत्री कौन है? ये आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में करना है। जल्दी से देखते हैं कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर कर पाते हैं। वीडियो आपको अच्छे लगे हों तो लाइक जरूर करें। इस तरह के प्रैक्टिस सेट और आगे अपलोड किए जाएंगे। यदि आप चाहते हैं आने वाले सभी वीडियोज़ को देखना तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करें और वहां पे ऑल के ऑप्शन आएंगे आपके सामने, तो ऑल पे क्लिक करके सेलेक्ट कर लें ताकि जो भी नए वीडियो यहाँ पे अपलोड किए जाएं इसकी सूचना मिले आपको सबसे पहले। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।